Python के अंदर हमने variables को बहुत अच्छे तरीके से पढ़ लिया हुआ है। इस लेक्चर के अंदर हम स्पेसिफिकली देखने वाले हैं कि वेरिएबल की टाइप्स कितनी होती हैं और कैसे हम variables को डिफाइन करते हैं इनसाइड Python और हर वेरिएबल की टाइप क्यों इंपॉर्टेंट है। चलिए शुरू करते हैं। स्क्रीन आपके सामने हाजिर है। यहाँ पे हमारा आज का टॉपिक है variable types in Python and start करते हैं कुछ ऐसे। तो हमारे पास वेरिएबल टाइप्स जो है वो स्टार्ट हो चुकी हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि variables क्या होते हैं, सिंबॉलिक नेम होते हैं जिनका रेफरेंस या पॉइंट वो देते हैं to an object in the memory. इसको पिछले लेक्चर में बड़ी डिटेल में हमने देखा है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे x is equal to ten जब हमने रखा, यहाँ पे x variable है, इक्वल टू ऑपरेटर है जो वेरिएबल को डिफाइन करता है, और हमारे पास टेन क्या है, ये बेसिकली उसकी वैल्यू है। सेम इसी तरीके से नेम एक वेरिएबल है, एलिस उस उसके अंदर वैल्यू है, इक्वल टू उसको असाइन करने के लिए ऑपरेटर यूज हुआ है। इसी तरीके से is active हमारे पास एक क्या है वेरिएबल, यस ट्रू, हमारे पास क्या है वैल्यू, यस। तो अगर हम देखें तो मैंने पिछली एग्जांपल्स में आपको बताया था कि वेरिएबल बेसिकली आप एक बास्केट या एक बॉक्स समझ लें और उसके अंदर जो वैल्यूज आप असाइन कर रहे हैं वो बेसिकली उस बॉक्स का नाम हो जाता है। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे कहता हूँ फ्रूट बास्केट या फ्रूट बॉक्स और उसके ऊपर फ्रूट्स रख देते हैं बॉक्स के ऊपर और वो उसके अंदर उसको पैक कर देते हैं। या हम ऐसा कर लेते हैं कि इसको बोलते हैं सब्जियों का बॉक्स और उसके अंदर सब्जियां डाल देते हैं, तो ये हमारे पास सब्जियों का बॉक्स जो है वो नेम है, उसके अंदर वैल्यूज क्या है वो सब्जियां, and this is how you can deal with variables. लेकिन इशू तब होता है जब हमें variables की टाइप्स को देखना पड़ता है, और Python के अंदर जो वेरिएबल की टाइप्स हैं वो बेसिकली आपको एक्सप्लिसिटली बयान करने की जरूरत नहीं है जब भी आप वेरिएबल को डिफाइन करते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैंने वेरिएबल को डिफाइन किया x is equal to ten, I don't need to say कि ये वाला इंटीजर है या कौन सी टाइप है इस वेरिएबल की। सो यूजुअली हम कैसे करते हैं ये देखिएगा, इंटीजर जैसे कि हमारे पास एक पहला वेरिएबल की टाइप है, integers are whole numbers, mathematics में आपने पढ़ा होगा, पॉजिटिव भी हो सकता है ये नेगेटिव भी हो सकता है, लेकिन डेसिमल नहीं होता इसमें, यानी कि इशारिया वाली वैल्यूज नहीं होती। तो हम यहाँ पे इंटीजर्स को एक बेसिकली टाइप ऑफ वेरिएबल बोलते हैं और ये होल नंबर्स का मजमुआ होता है, या सिंगल भी हो सकते हैं, ये पॉजिटिव भी हो सकते हैं, नेगेटिव भी हो सकते हैं, लेकिन ये बेसिकली किसी भी डेसिमल पॉइंट के बिना होते हैं, ठीक है, होल नंबर्स। इसी की एग्जाम्पल क्या है, अगेन वही चीज़ जो हमने पहले भी देखी थी, age is equal to twenty five, और age is equal to twenty five रखने के बाद हम प्रिंट टाइप अगर एज करेंगे तो हमारे पास इसकी क्लास आ जाएगी, यानी कि किसी भी वेरिएबल को डिफाइन करने के बाद जब हम उसको देखते हैं तो उसकी क्लास आ जाती है। This is called integer. और अगर हम इसको ऐसे ही Python के अंदर रन करके देखें then you will see कि हमारे पास किस तरीके से ये काम करता है। स्क्रीन आपके सामने हाजिर है। यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, एक नई फाइल बनाता हूँ और इसमें हम लिखते हैं zero two underscore variable types, और टाइप्स को हम अंडरस्टैंड करते हैं। यहाँ पे of course I P Y N B file हम बनाएंगे, dot I P Y N B, ताकि हमारे पास ये काम चले। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ टाइप्स ऑफ variables, ठीक है, हम इसको इस तरीके से लिख लेते हैं। एंड then हम यहाँ से कर्नल साहब सेलेक्ट करते हैं Python बेसिक्स वाला। ये मैंने पहले भी आपको बता दिया किस तरीके से करना है। टाइप्स ऑफ वेरिएबल हमने रख दी हैं। यहाँ पे इंटीजर टाइप को हम देखने वाले हैं। ऑफकोर्स मेरे पास गिटहब को पायलट जो है वो ऑलरेडी ऑन है। I can actually see that here, ये मेरे पास चल रहा है, but if I want I can also you know stop this, और इसको मैं पॉज भी कर सकता हूँ, ठीक है। और इसकी जो स्टेटस है उसे भी हम बंद कर सकते हैं, but for now I will keep it like this. अगर आपको रिकमेंडेशन नजर आए तो this is due to that GitHub. तो मैं यहाँ पे पहली जो वेरिएबल की टाइप है उसको देखता हूँ जिसका नाम है इंटीजर। इंटीजर इंटीजर को देखते हुए हम यहाँ पे एक इंटीजर, इसको मैं वन पॉइंट लिख देता हूँ। मार्कडाउन आपने सीख ली होगी अभी तक, तो उसके अंदर ये इस तरीके से लिख लेते हैं। और मैं मार्कडाउन के बजाय इसको Python का कोड देता हूँ। अब आप देखें कि यहाँ पे जो मैं कोड लिखूंगा वो Python का होगा। एज इज इक्वल टू, इसको मैं कह देता हूँ टेन, ठीक है। मैं जैसे इसे रन करता हूँ तो ये Python का कोड है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे Python आ रहा है मेरे पास। ऑन दी अदर साइड अगर मैं चाहूँ तो मैं इसको मार्कडाउन में भी चेंज कर सकता हूँ। कैसे? मैं यहाँ पे क्लिक करके रखूँ और इसे मैं एम दबाऊँ तो ये मार्कडाउन में चेंज हो गया। यहाँ पे क्लिक करूँ, सेल सेलेक्ट हो गया, एम दबाने से ये मार्कडाउन है, वाई दबाने से ये कोड में कन्वर्ट हो जाएगा। मार्कडाउन का सेल एम दबाने से एंड वाई दबाने से ये कोड में कन्वर्ट हो जाएगा। And this is how you can see कि हमारे पास किस तरीके से एक वेरिएबल कोड, एक जो सेल है वो कोड के अंदर कन्वर्ट होता है। By the way age is equal to ten है हमारे पास, ये एक हमारे पास एक वेरिएबल स्टोर हो चुका है एज के अंदर। और अगर आप गौर करें ये वेरिएबल यहाँ से भी नजर आ रहा है, एज इंटीजर है एंड टेन है। ऑफकोर्स हमें इसकी टाइप अगर पता करनी है, so what we can do is हम इसकी टाइप को जानने के लिए कुछ ऐसा काम कर सकते हैं जो हमें पता चल जाए। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे लिखता हूँ टाइप और इसके अंदर मैं लिख देता हूँ एज, यानी कि जो एज की टाइप है वो क्या है, इसको मैं रन करूंगा ये ऑटोमेटिकली मेरे पास लास्ट लाइन ऑफ कोड जो है उसका आंसर दे देगा। अगर आप यहाँ पे एक्सप्लिसिटली प्रिंट भी लिखते हैं दिस इज फाइन, और इसके अंदर आप प्रिंट लिख के टाइप और एज के इर्द गिर्द आप उसको लगा देते हैं, इसको रन करते हैं, अगेन क्लास इसकी जो है वो इंटीजर है। So now you have explicit answer because of print. अगर आप प्रिंट नहीं भी लिखते इट विल बी सेम, ठीक हो गया। तो इस तरीके से हम एक वेरिएबल असाइन करते हैं, राइट। अब ये वेरिएबल हमारे पास आ गया इंटीजर का, और इंटीजर हमारे पास क्या है, एक बेसिकली वेरिएबल की टाइप है। अब दोबारा से हम चलते हैं, यहाँ पे अगर हम देखें तो हमारे पास जो है इंटीजर कुछ इस तरीके से डिज़ाइन होता है और ये पहली वेरिएबल की टाइप है। हम दूसरी वेरिएबल की टाइप की तरफ चलते हैं which is floating point numbers, यानी कि फ्लोटिंग पॉइंट यानी कि डेसिमल पॉइंट्स। वही चीज़ है, अगेन फ्लोट पॉइंट के अंदर डेसिमल होता है, इंटीजर में डेसिमल नहीं था। तो इसको भी दोबारा से हम देखते हैं कि किस तरीके से हम Python के अंदर इसको रिजॉल्व कर सकते हैं। इंटीजर हमने कर लिया। अब दूसरी जो वेरिएबल की टाइप है, I will write down here two point, इसको मैं कहता हूँ फ्लोट, फ्लोटिंग variables, ठीक है। अब फ्लोटिंग के अंदर अगर आप गौर करें, मैं इसको सेल को कन्वर्ट करता हूँ, यहाँ पे मैं लिखता हूँ टेम्परेचर is equal to 10.2, ठीक है। जैसे मैं इसको रन करता हूँ, ऑफ कोर्स ये मेरे पास टेम्परेचर का वेरिएबल स्टोर हो गया। मैंने यहाँ से इस पर क्लिक करके देख लिया, दिस इज फ्लोट, यहाँ से भी हमें पता चल गया। लेकिन आप कोड के थ्रू भी पता कर सकते हैं, टाइप के अंदर टेम्परेचर लिख के, and here you have float as class of this variable या टाइप ऑफ दिस वेरिएबल। तो फ्लोट क्या होता है, जिसमें डेसिमल पॉइंट होते हैं। ये हो गई हमारी सेकंड टाइप। दोबारा से हम चलते हैं अपनी स्लाइड्स की तरफ। अब हम चलते हैं थर्ड क्लास की तरफ। तीसरी जो हमारी टाइप है दैट इज स्ट्रिंग, ठीक है, एस टी आर। और यूजुअली स्ट्रिंग जो होती है वो सिंगल कोटेशन मार्क या डबल कोटेशन मार्क के साथ लिखी जाती है, और आप कुछ भी कर सकते हैं इस स्ट्रिंग के साथ। से फॉर एग्जांपल यहाँ पे एक एग्जांपल है, greetings is equal to hello comma word. आप जो भी टेक्स्ट की फॉर्म में लिखेंगे that will be printed as it is. और अगर आप अल्फाबेट्स को इस तरीके से लिखते हैं, इस, इस वेरिएबल टाइप को बोलते हैं हम स्ट्रिंग, क्योंकि ये ग्रीटिंग्स का वेरिएबल है, इसके अंदर जो डेटा है उसकी बेस पे इस वेरिएबल की टाइप चेंज हो रही है, विच इज स्ट्रिंग वेरिएबल। मैं दोबारा से Python के ऊपर जाता हूँ और यहाँ पे जाके हम देखते हैं कि किस तरीके से हम ये वाला काम जो है उसे कर सकते हैं। और अगर आप गौर करें यहाँ पे करंटली मैंने यहाँ पे तीसरा जो है वो मार्कडाउन का सेल ऐड करता हूँ, यहाँ पे 3 पॉइंट, इसको मैं कह देता हूँ स्ट्रिंग, इसको हम रन करते हैं। रन करने के बाद यहाँ पे ऑफ कोर्स हमारे पास Python आ गया। मैं यहाँ पे लिखता हूँ से फॉर एग्जाम्पल ग्रीटिंग्स, और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ हेलो कोडेनियंस, जो लोग codanics में सीख रहे हैं हेलो कोडेनियंस हम यहाँ पे लिख देते हैं। एंड ये हमारे पास एक ग्रीटिंग का वेरिएबल हमारे पास बन गया। मैं इसको रन करता हूँ। जैसे मैं रन करता हूँ variables के अंदर इसकी टाइप आ चुकी है स्ट्रिंग की, ठीक है, ग्रीटिंग्स स्ट्रिंग। लेकिन इसको हम दोबारा से अगर चेक करना हो तो हम टाइप लिखते हैं, टाइप के साथ ग्रीटिंग्स लिखते हैं, हेयर you go, आपके पास स्ट्रिंग की टाइप आ गई है। ऑफकोर्स आप इसके इर्द गिर्द प्रिंट भी लिख सकते हैं, something like this, print type greetings enter, और यहाँ पे आप देखें आपके पास इसकी क्लास आ चुकी है। तो ये तीसरी वेरिएबल की टाइप है विच इज स्ट्रिंग। यहाँ तक आपको समझ आ गई, तीसरी वेरिएबल की टाइप है स्ट्रिंग। अब हम चलते हैं चौथी वेरिएबल की टाइप की तरफ, एंड दैट इज आपका जनाबे वाला बुलियन, बुलियन वेरिएबल। अगर आप ट्रू एंड फॉल्स की बात करें, यहाँ पे या तो कोई चीज़ ट्रू होगी या फॉल्स होगी, यानी कि या कोई चीज़ का होना होता है या ना होना होता है, या जैसे आप कहते हैं ना अक्सर औक़ात मेरा एक दिल कर रहा है मैं जाऊँ, एक दिल कर रहा है ना जाऊँ, समथिंग लाइक येस और नो, इसको हम बोलते हैं बाइनरी या बुलियन भी। बुलियन इसके लिए ज़्यादातर यूज़ होता है। अब हम देखते हैं Python के अंदर कि इसको हम किस तरीके से देख सकते हैं। सो, मैं यहाँ पे लिखता हूँ हैशटैग फोर पॉइंट बुलियन, और जैसे मैं बुलियन लिखता हूँ यहाँ पे मैं क्लिक कर देता हूँ and then I will add a Python code, और यहाँ पे बुलियन को हम बनाते हैं फॉर एग्जांपल इज, और यहाँ पे रेनिंग। अगर मैं लिखूँ इज रेनिंग, इसका मैं आंसर दे दूंगा फॉल्स, यानी कि इज रेनिंग अगर फॉल्स है तो जैसे ये इज रेनिंग वेरिएबल यहाँ पे स्टोर होगा you will see it's a boolean type. क्यों? क्योंकि डेटा टाइप उसके अंदर फॉल्स या ट्रू है। अगर मैं इसको ट्रू लिखूंगा सेम वही चीज़ है, लेकिन इज रेनिंग जो है वो हमारे पास कुछ इस तरीके से चल रही है। अब अगर मैं इसकी टाइप देखना चाहूँ, अगेन सबसे बे-, बेहतरीन तरीका ये होता है कि आप सिर्फ टाइप लिखें, इसको रन करें and it will be showing like this. अगर आप जुपिटर नोटबुक्स को यूज़ कर रहे हैं तो आपको ये फ़ायदा होता है कि लास्ट लाइन का हमेशा प्रिंट आउट यहाँ पे आता है।
अगर मैं यहाँ पे इसके ऊपर टाइप एक और लिखूं और मैं इस रेनिंग ऊपर भी लिखूं तो बेसिकली आपके पास जो आंसर है वो लास्ट लाइन का आ रहा है, इसका नहीं आ रहा। रीज़न बिहाइंड दैट, जितने भी ऊपर कोड चलते हैं एक सेल के अंदर वो लास्ट वाली वैल्यू का आंसर आपके पास आता है प्रिंट होके, बाकी नहीं आता। Otherwise you have to write something as a print. अगर मैं यहाँ पे कोई चीज़ लिखना चाहता हूँ तो मुझे प्रिंट की कमांड यूज़ करनी पड़ेगी। इस टाइप रेनिंग को अगर मैं देखूँ तो आप देखें इसका आंसर आ गया ये वाला और इसका आंसर आ गया मेरे पास ये वाला। So this is how you can actually utilize the power of different coding techniques in Jupyter Notebook as well. तो हमारे पास ये वाली जो टाइप है दिस इज बुलियन। बुलियन के आगे हमारे पास जो अगली डेटा टाइप है दैट इज लिस्ट। लिस्ट क्या होती है? This are ordered mutable collections of item. Mutable यानी कि जो चेंज कर सके, ऑर्डर्ड है, म्यूटेबल है और which can be of any data type. ये लिस्ट किसी भी डेटा टाइप की हो सकती है। डेटा टाइप से मुराद है इंटीजर भी हो सकता है, स्ट्रिंग भी हो सकती है और बाकी भी हो सकती हैं चीज़ें। And these list are defined using square brackets. ठीक है, अगर आप किसी डेटा के इर्द गिर्द स्क्वायर ब्रैकेट लगाएंगे so this collection of data type would be a list. ठीक है, अब मैं दोबारा से आपको दिखा देता हूँ कि किस तरीके से ये काम करती है। यहाँ पे गौर करें, list are ordered mutable collections of items which can be of any data type. List are defined as using square brackets. इस तरीके से स्क्वायर ब्रैकेट आपने यूज करनी है। फॉर एग्जांपल नंबर्स की हम लिस्ट बनाते हैं 1 2 3 4 5, और ये लिस्ट को अगर आप देखेंगे तो आपके पास इसकी डेटा की या वेरिएबल की टाइप आ जाएगी। हम इसको अब हल करते हैं ऑन Python, एंड Python के अंदर अगर आप देखें तो हम इसको यहाँ पे मार्कडाउन को क्लिक करते हैं, 5 डॉट लिस्ट कर देते हैं एंड लिस्ट के अंदर हम चेक करेंगे कि हमारे पास ये डेटा आइटम्स कैसे चल रही हैं। मैं कोड एंटर करता हूँ तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ numbers is equal to square bracket, जैसे आप लगाएंगे आप इसके अंदर नंबर्स ऐड कर देंगे। मैं अगर इसको रन करूंगा नाउ यू विल सी हमारे पास नंबर का एक वेरिएबल स्टोर हो चुका है which has a data type या वेरिएबल टाइप जिसकी ये लिस्ट है। 5 इसके अंदर वैल्यूज़ हैं और इसकी जो वैल्यू है 1 2 3 4 5 इनके बेसिक हमारे पास वैल्यूज़ हैं। ठीक है, सो ये अगर आप गौर करें ये लिस्ट बन चुकी है। लिस्ट बनने के बाद यहाँ पे आप इसकी टाइप देख सकते हैं। मैं इसको रन करता हूँ यहाँ पे क्लिक करने के बाद और यहाँ पे आ जाएगी लिस्ट इसकी टाइप है। ठीक है, so list is a collection of different data types. मैंने ये नंबर्स की लिस्ट बना ली है, एक और लिस्ट हम बना सकते हैं सेम। मैं यहीं पे एक और लिस्ट बनाता हूँ पर्सन्स की, and you can see, sorry मैं यहाँ पे पर्सन्स की लिस्ट बनाता हूँ इक्वल टू, और यहाँ पे मैं नेम्स ऐड करता हूँ 3, और ये मैं इसकी भी प्रिंट करता हूँ टाइप को। तो जैसे मैं इस सेल को रन करूँगा, पहली हमारे पास नंबर्स की लिस्ट है विच इज़ लाइक दिस, दूसरी हमारे पास पर्सन्स के नेम्स की लिस्ट है। मैं इसको अपडेट भी कर सकता हूँ समथिंग लाइक दिस, इसको मैं कह देता हूँ नेम, नेम्स, तो हमारे पास स्ट्रिंग का डेटा भी आ गया और हमारे पास यहाँ पे दूसरा डेटा भी आ गया। And now you can see कि हमारे पास दोनों लिस्ट की टाइप है। वेरिएबल में जाके हम देख भी सकते हैं, एक हमारे पास नेम्स है which is a list of 3 values. अब आप अगर गौर करें हमारे पास एक स्ट्रिंग ये है, दूसरी स्ट्रिंग ये है, तीसरी स्ट्रिंग ये है, और यहाँ पे मैं अंग्रेज़ों की बजाय अपने नाम रखता हूँ बिलाल।
राशिद एंड क्या रखूं, इरफान, ठीक है। चलें अली भी कर लेते हैं। तो ये हमारे पास चार वैल्यूज़ हो गई। So this is how you can say the different names. और ये हमारे पास लिस्ट है, इसमें कोई भी डेटा टाइप आ सकती है, राइट जी। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया। अब आगे चलते हैं। लिस्ट के बाद जो अगली हमारी डेटा टाइप है या वेरिएबल टाइप है, दैट इज टुपल। इसको टपल भी बोलते हैं, अक्सर औकात टुपल भी बोलते हैं। So tuples are ordered immutable. जो पिछली थी वैल्यूज़ ये म्यूटेबल है। म्यूटेबल का मतलब होता है आप स्पेसिफिक वैल्यू को चेंज भी कर सकते हैं, जो हम आने वाले लेक्चर्स में देखेंगे, ठीक है। टुपल के अंदर आप वैल्यूज़ को चेंज नहीं कर सकते, यानी कि आप ये नहीं कर सकते कि किसी वैल्यू को आप चेंज करें। और ये ऑर्डर्ड है। अगर आप यहाँ पे चेक करें, लिस्ट भी ऑर्डर्ड है और हमारे पास टुपल भी ऑर्डर्ड है, but these are immutable collection of items. Tuples are defined using parenthesis. पीछे वाली जो थी वो डिफाइंड थी यूजिंग स्क्वायर ब्रैकेट, ये है टुपल जो है ये डिफाइंड होते हैं यूजिंग पैरेंथेसिस। अब पैरेंथेसिस को हमने अगर डिफाइन करके लिखना है, so we can define different kind of tuples here. मैं यहाँ पे सिक्स नंबर करता हूँ, सिक्स डॉट ट्यूपल, और टुपल को हम यहाँ पे कुछ इस तरीके से चलाते हैं and then we go here. यहाँ पे मैं एक टुपल बना लेता हूँ। से फॉर एग्जांपल इस टुपल का हम नाम रखते हैं, अम, इसको कह देते हैं प्राइसेस, ठीक है। और ये हमारे पास प्राइसेस का एक टुपल है। हम इसको इस तरीके से पैरेंथेसिस के अंदर यानी कि छोटी ब्रैकेट के अंदर रखेंगे। ये बड़ी ब्रैकेट थी, ये छोटी ब्रैकेट थी, ठीक है। और इसको अगर हम प्रिंट करें तो ये टुपल आ गया, ठीक है। टुपल हमारे पास इम्यूटेबल होते हैं, यानी कि हम वैल्यूज़ को चेंज नहीं कर पाएंगे जब एक दफ़ा बन गया। और जो हमारे पास लिस्ट होती है ये म्यूटेबल, यानी कि इसको हम चेंज कर सकते हैं। म्यूट का मतलब, म्यूटेबल का मतलब होता है चेंजेबल, ठीक है। अच्छा जी, टुपल के बाद अगला सातवां जो हमारे पास है दैट इज डिक्शनरी। डिक्शनरी क्या होती है, इसमें दो एलिमेंट्स होते हैं। आप दोनों एलिमेंट्स को अनऑर्डर्ड कलेक्शन कह सकते हैं। पहले एलिमेंट को आप बोलते हैं की और दूसरे एलिमेंट को आप बोलते हैं वैल्यू। की एंड वैल्यू का पेयर होता है, यानी कि आपके पास दो दो का पेयर होता है की और वैल्यू का, और ये करली ब्रेसेस यानी कि दरमियानी ब्रैकेट के साथ मिलके बनता है। से फॉर एग्जांपल यहाँ पे पर्सन का एक हमारे पास डिक्शनरी है, पर्सन्स की, नेम पहले आ जाएगा और उसकी वैल्यू आ जाएगी, फिर एज आ जाएगा, फिर उसकी वैल्यू आ जाएगी। So this is how you can see कि नेम किसी का क्या है, एलिस, कॉमा एज क्या है, thirty. So this is how you can see कि आपके पास किस तरीके से डिक्शनरी बनती है। अब इसी डिक्शनरी को हम Python के अंदर बना के देखते हैं and then we will see कि ये कैसे हमारे पास बनती है। मैं यहाँ पे हैशटैग सेवन डॉट इसको मैं बोल देता हूँ डिक्शनरी, और डिक्शनरी को ऐसे लिखने के बाद ऑफ कोर्स मैं यहाँ पे इसको कोड बना लेता हूँ और यहाँ पे मैं कह देता हूँ पर्सन पर्सनस कर लेते हैं और यहाँ पे नेम जो है हम अपनी मर्ज़ी का रख लेते हैं। ऑफ कोर्स नेम जो है वो बिलाल कर देते हैं यहाँ पे अगेन, एंड कॉमा जो हमारे पास एज है वो 25 कर देते हैं, and then at the end हम इसकी टाइप भी देख सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं अगर यहाँ पे प्रिंट टाइप लिखूंगा then I will have the answer. Of course जैसे मैं इसे रन करता हूँ ये डिक्ट आ रहा है मेरे पास, इसका मतलब है डिक्शनरी हमारे पास ये डेटा टाइप है और, अ, वेरिएबल टाइप है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अगर हम पर्सनस को देखें ये हमारे पास डिक्शनरी है, इसकी ये वैल्यूज़ हैं और हमारे पास 2 जो है बेसिकली ये इसके अंदर वैल्यूज़ हैं, यानी कि दो डिक्शनरीज हैं, यानी कि दो वैल्यूज़ है डिक्शनरी की। ये एक पेयर है, ये दूसरा पेयर। एक पेयर जो है वो बेसिकली सिंगल होगा, ये दूसरा पेयर हमारे पास डिफरेंट होगा। अब आपने नोट किया जब हमने 25 लिखा, 25 हमारे पास एज अ नंबर है, ठीक है। बिलाल हमारे पास जो वैल्यू है that is as a string, ये जो है ये की है, it, it couldn't be a string और, uh, एनीथिंग। यूजुअली ये बेसिकली आपके पास की है। वैल्यू मैटर करती है कि वैल्यू की टाइप क्या है, इसमें डेटा टाइप क्या है, की मैटर नहीं करता। फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पे इसको 2 रख दूंगा, यहाँ पे इसको रन करूंगा, there is nothing wrong with that, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं एज भी लिख दूंगा it's fine. So usually it doesn't matter कि आप डिक्शनरी के अंदर क्या करते हैं। आप यही समझें कि मेरे पास एक कॉलम है जिसके अंदर पहला कॉलम का नाम है नेम, दूसरे का नाम है एज, और पहले कॉलम की पहली वैल्यू है बिलाल, दूसरी है 25, ठीक है। So this is how you can think about a dictionary. Dictionary आपको समझ आ गई होगी। इसके बाद हम चलते हैं अगली वेरिएबल टाइप पे। अगली वेरिएबल टाइप जो है वो है हमारे पास सेट। सेट क्या होता है? Set are unordered collection of unique items. यहाँ पे हम करली ब्रेसेस या सेट फंक्शन यूज करके ये वाली कमांड रन करते हैं और हमारे पास सेट बनता है, ठीक है। करली ब्रेसेस यूज करनी है, लेकिन इस दफ़ा जैसे हमने डिक्शनरी में दो चीज़ें लिखी थी कॉलन के साथ, यहाँ पे दो नहीं होंगी, यहाँ पे हमारे पास सिंपली एक होगी करली ब्रेसेस में, that will make it a set. अब सेट को हम देखते हैं Python के अंदर। यहाँ पे अगर आप गौर करें 8 टाइप नंबर 8 जो वेरिएबल की टाइप है दैट इज सेट। सेट को मैं यहाँ पे चेक कर लेता हूँ और वाई दबा के इसको कोड में कन्वर्ट कर लेते हैं। यहाँ पे मैं लिखता हूँ से for example set is equal to 1 2 3 4 5 का ये सेट है, एंड इसकी अगर टाइप में रन करूँ तो ये मेरे पास इस तरीके से आ गई है। सेट जो है ये बेसिकली करली ब्रेसेस के साथ है, ये भी करली ब्रेसेस के साथ है, लेकिन यहाँ पे कॉलन साइन है, की और वैल्यू का पेयर है, यहाँ पे पेयर शेयर कोई नहीं है, डायरेक्टली हमारे पास सेट आ चुका है, ठीक है। सो सेट भी एक वेरिएबल टाइप है। अगर आप किसी वेरिएबल के अंदर वैल्यूज जो हैं वो इस तरीके से करली ब्रेसेस से स्टोर करेंगे that will be called as set. अगर आप करली ब्रेसेस में दो दो पेयर्स बना के रखेंगे that will be called as dictionary. ठीक हो गया, हमारे पास डिक्शनरी भी होगी और हमारे पास सेट भी हो गया। अगली जो हमारे पास डेटा की टाइप है, ऑफकोर्स हम सेट के फंक्शन के साथ भी किसी को सेट में कन्वर्ट कर सकते हैं, but it depends, later on we will see कि हम किस तरीके से कर, कर सकते हैं, but for now we will move forward. और हमारे पास है नन टाइप। नन टाइप क्या है? ये भी एक वेरिएबल की टाइप है जिसमें कोई वैल्यू नहीं है, यानी कि खाली वेरिएबल, ठीक है। नन टाइप वो वाली वेरिएबल होती है जो बिल्कुल खाली होती है, ठीक है। और यूजुअली ये तब बनाई जाती है जब आप किसी खाली डिक्श-, खाली एक डेटा को स्टार्ट करना चाहते हैं। अब जैसे मैं यहाँ पे लिखता हूँ none type hash tag nine point none type, तो नन टाइप हमारे पास एक वेरिएबल है, मैं इसको रन करता हूँ एंड यहाँ पे हम देखते हैं फॉर एग्जांपल अगर किसी भी डेटा का नाम हमने रखना है, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ result, result is equal to none. और अगर कोई चीज़ खाली है, अगर उसकी क्लास हम देखें खाली वेरिएबल की, नन लिखना ज़रूरी है। अगर आप नन नहीं लिखते तो यहाँ पे एरर आएगी, समथिंग लाइक दिस, ठीक है। सो हमें कुछ नहीं भी लिखना पड़ना है कि यहाँ पे कुछ नहीं है, नन है, and that is a reserve keyword in Python. और आप देख सकते हैं कि जैसे हम इसको नन कहेंगे यहाँ पे नन टाइप आ जाएगी वेरिएबल की, और आप यहाँ पे भी इसको देख सकते हैं अगर आप गौर करें results is a none type और इसकी वैल्यू नन है। ऑफकोर्स इसका साइज भी नन ही होगा because we can not say anything about it, ठीक है, राइट जी। ये होगी हमारे पास अगली वेरिएबल टाइप। इससे अगली जो हमारे पास वेरिएबल की टाइप है that is number ten which is complex. Complex क्या होता है? जिसमें दो variables मिल के आते हैं, यानी कि आपके पास कॉम्प्लेक्स नंबर वेरिएबल होता है। For example complex numbers are numbers with a real and imaginary part, real part भी एंड इमेजिनरी पार्ट भी, जिसमें न्यूमेरिक भी हो, जैसे लीनियर अलजबरा की नहीं होती थी इक्वेशंस, वैसी इमेजिनरी पार्ट जो है वो जे के साथ डोनेट कर दिया जाता है या किसी और नंबर के साथ, तो हम इसको कॉम्प्लेक्स जो है वो वेरिएबल टाइप बोलते हैं। और कॉम्प्लेक्स वेरिएबल टाइप जो है वो बहुत कम यूज़ होती है, बट ऑफ कोर्स हमें इसको पढ़ना भी चाहिए। सो टेन नंबर इज कॉम्प्लेक्स, इसको हम रन करते हैं। रन करने के बाद अगर आप गौर करें यहाँ पे हम लिखते हैं फिर for example complex is equal to हमारे पास आई प्लस टू जे, कोई भी इसमें आप इक्वेशन लिख सकते हैं जिसमें एक बेसिकली इस तरीके से वेरिएबल होगा। मैं इसको रन करता हूँ, लेट्स सी वाई, और इसको मैं रन करता हूँ, ये कॉम्प्लेक्स आ गया। अगर मैं यहाँ पे एक्स लिखता हूँ, लेट्स सी, ये नहीं चलेगा। अगर मैं यहाँ पे आई लिखता हूँ, ये नहीं चलेगा। अगर मैं यहाँ पे जे लिखता हूँ देन इट विल रन, ठीक है। So just keep in mind कि जे जो है ये रिजर्व कीवर्ड है फॉर कॉम्प्लेक्स नंबर्स या कॉम्प्लेक्स वेरिएबल के लिए, और ये इमेजिनरी है और ये रियल पार्ट है, ठीक है। ये इमेजिनरी है, ये रियल पार्ट है। J is imaginary, of course इसके साथ दो मल्टीप्लाई करेगा तो ये भी इमेजिनरी हो जाएगा। So we have these types of variables here. यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारे पास ये टोटल टाइप्स ऑफ variables हैं, जिसमें पहली है इंट यानी कि integer, float, string, boolean, list, tuple, dictionary, set, none type and complex. और ये बेसिकली इनकी डिस्क्रिप्शन है। इसमें होल नंबर होते हैं, इसमें फ्लोटिंग नंबर या डेसिमल्स होते हैं, इसमें टेक्स्ट होता है या सीक्वेंस ऑफ करैक्टर्स होती है स्ट्रिंग में, बुलियन में बुलियन वैल्यूज ट्रू या फॉल्स होती है, mutable ordered collection of items, ये जितनी भी ऊपर मैंने आइटम्स बताई हैं इनको अगर इकट्ठा करें और ये चेंजेबल हों तो उसे लिस्ट बोला जाता है। टुपल क्या है कि अगर वो चेंजेबल ना हो, इनमें से जितनी भी वैल्यूज उनको इकट्ठा करने के बाद उसको बोला जाता है हम tuple. Dictionary में क्या है, अनऑर्डर्ड कलेक्शन है, यानी कि कोई भी पहले आ सकती है, कोई भी बाद में आ सकती है, कोई ऑर्डर नहीं है इसके अंदर, अनऑर्डर्ड कलेक्शन, लेकिन इसमें की और वैल्यू का पेयर होगा। सेट क्या है, unordered collection of unique names, इसमें सिर्फ यूनिक नेम होंगे, इसमें आप एक ही चीज़ बार बार नहीं ला सकते, यानी कि एप्पल बनाना ऑरेंज के अलावा दोबारा से आप एप्पल नहीं ला सकते, ठीक है। This kind of data set जो है वो सेट होगा। नन टाइप क्या है, अगर इसमें एब्सेंस ऑफ अ वैल्यू, यानी कि कुछ ना हो, यानी कि खाली जगह, ठीक है। And then we have complex. Complex क्या, number with a real and imaginary part, three plus four J जैसे एक एग्जाम्पल है। अगर आप गौर करेंगे आपके पास एग्जाम्पल सारी सामने है एंड म्यूटेबल भी है। अब आप इसमें आप गौर कर सकते हैं कि कुछ चीज़ें म्यूटेबल हैं, कुछ चीज़ें म्यूटेबल नहीं हैं। म्यूटेबल का मतलब है if you can change any part of this variable, ठीक है, उसको बोला जाता है म्यूटेशन या म्यूटेबल या चेंजेबल चीज़ें। तो जो चेंजेबल नहीं है that is string, boolean and tuple, और आपके पास at the end complex number, बाकी सारी चेंजेबल है। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया, ऑफ कोर्स क्लियर हो गया होगा। और अब आपने चैट में मुझे बताना है कि जितनी variables की टाइप हैं आपको समझ आ चुकी हैं या नहीं। If you have any question you have write down in the comment section as well in this lecture. और सेकेंडली प्लीज़ इसको प्रैक्टिस करें, बार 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 प्रैक्टिस करें, एक ही दफ़ा ये करने से नहीं आएंगी, मुझे सुन के नहीं आएंगी, आपको प्रैक्टिस करने के बाद ये सारी की सारी वेरिएबल की टाइप्स जो हैं वो समझ आएंगी। अब अगले वीडियो में हम देखने वाले हैं, अगले लेक्चर में देखने वाले हैं कि क्या एक वेरिएबल टाइप दूसरे में चेंज हो सकती है, क्या डेसिमल को हम फ्लोट में कन्वर्ट कर, क्या डेसिमल को यानी कि फ्लोट को हम इंटीजर में कन्वर्ट कर सकते हैं, यानी कि इशारिये की वैल्यू ख़त्म कर सकते हैं, क्या स्ट्रिंग को हम फ्लोट के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं, किस तरीके से कन्वर्जन होगी और क्यों हमें वो कन्वर्जन करना ज़रूरी है। I will teach you that one in upcoming lecture. See you in the next one.